train का टिकट ऑनलाइन बुक करने के लिए irctc.co.in पर जाना है। जाने के बाद आपको अपना आईडी और पासवर्ड दे के लॉगिन हो जाना है। उसके बाद अपना train डेट सिलेक्ट करके, स्टेशन सिलेक्ट करके बुक नाउ पर क्लिक करके टिकट कर देना है। क्या आप भी समझते हो कि सिर्फ यही फंडा है आईआरसीटीसी का? देखिए, काफी हद तक तो ये सही है, इसी तरह होता है, लेकिन कुछ गलतियां तत्काल टिकट करते दौरान हमसे, आपसे, मुझसे, हम सबसे हो जाता है, जिस वजह से हमें तत्काल टिकट नहीं मिल पाता है और हमारा जो सफर है वो खराब हो जाता है। जाने अनजाने में बहुत सारी ऐसी गलतियां हैं, उनमें से मैंने पांच ऐसी गलतियां, एक नहीं दो नहीं बल्कि पांच ऐसी गलतियों को मैंने खोजा है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पांच गलतियों के बारे में जो तत्काल टिकट करते दौरान आपसे, मुझसे या फिर हम सबसे हो जाता है। आप देखिए, कम से कम पांचों नहीं तो एक या दो गलती तो आपसे जरूर होता होगा। मैं ये नहीं कहूंगा बिल्कुल भी कि ये जो गलतियों को सुधार देने से आपको आपका टिकट जो है कंफर्म मिल जाएगा, लेकिन हाँ, ये जरूर कहूंगा कि इस गलती के गलती के वजह से हो सकता है आपको आपका टिकट नहीं मिलेगा। टिकट मिलेगा या नहीं मिलेगा वो तो बात का बात है, लेकिन हम खुद अपने तरफ से हमें सही रहना ये जरूरी है, हमसे कोई गलती ना हो। तो ऐसे ही इसी चीज को नजर में रख के मैंने आज पांच गलतियों को चुना है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं ब्राउजर से। जैसे कि आप अगर कंप्यूटर से बुक करते हो टिकट, आप कोई भी ब्राउजर का यूज करते हो, मोजिला हो गया, क्रोम हो गया, फिर कुछ भी आप यूज करते हो एक ब्राउजर का। आपको कोई कहता है कि यार ये ब्राउजर मत यूज करो, उसको करो, वो अच्छा है, बहुत फास्ट है, ऐसा है वैसा है, तो ऐसे में आप क्या करते हो, तत्काल टिकट करने के लिए आप उस नया ब्राउजर का यूज करते हो। तो मैं यहाँ आपसे कहूंगा कभी भी ब्राउजर, कोई भी अलग नया ब्राउजर का इस्तेमाल ना करें, वही ब्राउजर यूज करें जो कि आईआरसीटीसी की वेबसाइट को जिसमें आपने कई बार ओपन किया हुआ है बहुत पहले से। नया ब्राउजर का मतलब काफी टाइम आपको लग सकता है ओपन होने में, जिस वजह से आपका तत्काल टिकट खत्म हो सकता है। तो हमेशा पुराने ब्राउजर का ही इस्तेमाल करें जिस ब्राउजर को आप हमेशा यूज करते हो। अब चलिए दूसरी गलती की तरफ चलते हैं। दूसरा गलती जो अक्सर हम सब करते हैं वो ये है कि तत्काल टिकट खत्म होने के डर से हम काफी देर पहले से लॉगिन कर लेते हैं, तत्काल बुकिंग के काफी देर पहले से लॉगिन कर लेते हैं। उसके बाद क्योंकि हमें बुक नाउ का ऑप्शन नहीं मिलता है तो यहाँ पे हम रिफ्रेश करते रहते हैं, जो कि गलत है। आपको यहाँ पे रिफ्रेश नहीं करना है, लॉगिन भी नहीं करना है। तो आप कहोगे टिकट कैसे करें, तो मैं यहाँ पे आपसे कहूंगा कि आप दो मिनट तीन मिनट, अगर आपको एसी में टिकट चाहिए तो दस बजे जिस तरह से एसी का बुकिंग होता है, स्लीपर का ग्यारह बजे बुकिंग होता है, अगर आप एसी में करना चाहोगे तो आपको दस बजने में दो मिनट से पहले, दो मिनट या तीन मिनट पहले आपको लॉगिन कर लेना है अपना आईडी और पासवर्ड। लॉगिन करने के बाद आपको अपना स्टेशन सिलेक्ट करके train सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको रिफ्रेश पे बार बार क्लिक नहीं करना है।
मैं तो कहूँगा आप सिर्फ दो मिनट पहले ही लॉगिन कर लो। उसके बाद आपको रिफ्रेश पे भी कब क्लिक करना है, पक्का दस बजे भी आपको रिफ्रेश पे क्लिक नहीं करना है। आपको टाइम देखना है, रेलवे का टाइम जो आईआरसीटीसी की वेबसाइट में ऊपर में आता है वो टाइम आपको देखना है। उसके बाद आपको लगभग दस बज के चार सेकंड या पांच सेकंड पर आपको रिफ्रेश पे क्लिक करना है, क्योंकि दस बजे तो हर कोई करता, रिफ्रेश पे क्लिक करता है, इसलिए सर्वर थोड़ा सा जाम रहता है, थोड़ा सा नहीं बहुत ज्यादा जाम रहता है। तो आपको दस बज के चार सेकंड या फिर पांच सेकंड पे ही रिफ्रेश पे क्लिक करना है, तो आपके चांसेस कुछ बढ़ जाते हैं तत्काल टिकट के बुक होने में। चलिए तीसरी गलती की तरफ चलते हैं। तीसरा गलती यह है कि लोग जो थोड़ा सा स्मार्ट होते हैं, स्मार्ट बनने के चक्कर में क्या करते हैं, एक ही ब्राउजर के अंदर में दो टैब खोल लेते हैं। मतलब आप अगर मोजिला फायरफॉक्स का यूज करते हो तो फायरफॉक्स में दो टैब इस तरह से खोल के वहां पे दोनों में आईआरसीटीसी की वेबसाइट ओपन करके इंतजार करते हैं। अगर एक पेज मेरा डिस्कनेक्ट हो जाता है या फिर एक पेज स्लो होता है तो मैं दूसरे में जा करके अपना टिकट बुक कर लूंगा। तो यहाँ पे आपको अपना ही आईडी दो बार नहीं देना है, साथ में किसी और का भी आईडी, अलग-अलग दो आईडी भी एक ब्राउजर के अंदर में दो टैब लेकर के नहीं देना है। मैं तो कहूंगा एक आईपी एड्रेस में मत दो। दो लैपटॉप है, दो कंप्यूटर है या फिर एक फोन एक लैपटॉप में, दो में आप यूज कर सकते हो, लेकिन एक कंप्यूटर के अंदर में, एक ब्राउजर के अंदर में दो अलग-अलग आईडी या फिर एक ही आईडी दो बार लॉगिन आपको नहीं करना है। इस तरह से भी आपको जो आपका टिकट है वो भी आपको नहीं मिल सकता है। और चौथी गलती है कि आप जब भी कभी टिकट बुक करते दौरान तत्काल का टिकट आप पेमेंट करने जाओगे तो वहां पे आपको ध्यान देनी है कि debit card with PIN option को सिलेक्ट करना है, जिसमें आपके पास कोई ओटीपी नहीं आएगा। आपको अपने एटीएम कार्ड डिटेल्स के साथ में आपको मांगा जाएगा आपका एटीएम पिन, जो आप पैसा निकालने के लिए जिस पिन का इस्तेमाल करते हैं वो पिन आपको देना है। वहां से फास्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ओटीपी के कोई झंझट ही नहीं है। तो आप हमेशा याद रखें कि आपको डेबिट कार्ड विथ पिन को ही सिलेक्ट करना है, लेकिन आपके कार्ड के डिटेल्स आपके सामने मौजूद होने चाहिए। आप अगर याद है तो आप बहुत ही फास्ट टाइप कर पाएंगे, अदरवाइज यहाँ भी आपसे गलती हो सकती है, यहाँ भी आपका टिकट छूट सकता है। तो इन सब चीजों का ध्यान रखना है। अब चलिए पांचवी गलती की तरफ चलते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोग अक्सर क्या करते हैं, जब टिकट बुक करते हैं तो जो थोड़ा सा मतलब सोचते हैं, जिनको पता है मास्टर लिस्ट के बारे में, तो वो क्या करते हैं, मास्टर लिस्ट में जाकर के पैसेंजर के डिटेल्स सेव कर देते हैं। मैं यहाँ पे आपसे कहूंगा कभी भी मास्टर लिस्ट का तत्काल टाइम में यूज ना करें, क्योंकि अगर आपका कनेक्शन थोड़ा सा भी स्लो है तो मास्टर लिस्ट जो है वो नहीं खुलेगा, बस फिर आपका फंस गया। अब मास्टर लिस्ट नहीं खुलने का मतलब आपको फिर से सारा डिटेल्स जो है टाइप करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं कहूंगा कम से कम जो पैसेंजर्स ट्रैवल करने वाले हैं, जिनके टिकट्स आप बुक कर रहे हो या फिर आप अपना ही टिकट बुक करो, तो अपना नाम को एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में लिख के रख लो। लिखने के बाद उसको लिखने के साथ में कॉपी भी कर लो। अगर एक पैसेंजर ट्रैवल कर रहा है तो कम से कम आप एक आदमी का नाम तो कॉपी कर ही सकते हो। अगर चार चार पांच आदमी का टिकट आपको बुक करना है तो कम से कम एक पैसेंजर का नाम जो है आपको कॉपी कर लेना है। जैसे ही आपका जो फॉर्म आपके सामने आ जाएगा डिटेल्स वाली, तो वहां पे आप पेस्ट कर लो। उसके बाद मेल फीमेल सिलेक्ट करके उसके बाद जो है एज आप टाइप करके जल्द से जल्द, बाकी अगर पैसेंजर से तो कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट आपको करना है। अगर मास्टर लिस्ट खुल जाता है तो जल्दी हो सकता है, इससे जल्दी भी हो जाएगा। अगर एक पैसेंजर है तो एक पैसेंजर का कोई बात नहीं, लेकिन अगर दो तीन लोगों का टिकट आपको बुक करना है तो मास्टर लिस्ट ही आसान रहता है। लेकिन मास्टर लिस्ट खुलेगा तब तो, अगर नहीं खुलता है तो आप ऐसे में फंस सकते हो। तो इसलिए यहाँ पे आप टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में अगर लिख के रखते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। ये जो पांचों गलतियां मैंने आपको बताया है, आपने अपने जिंदगी में तत्काल टिकट बुक करने के लिए कभी ना कभी ये इनमें से कोई ना कोई गलती जरूर किया होगा, क्योंकि मैंने तो इसमें से बहुत सारी गलतियां किया है, जिस वजह से मेरा जो टिकट है मुझसे मिलते मिलते नहीं मिल पाया है। तो ऐसे में ध्यान रखिए इन पांचों गलतियों का, जब भी आप तत्काल टिकट करें ऐसी गलतियों से बचें, ताकि आपका टिकट आपको मिल पाए और आपका सफर जो है वो सुहाना हो जाए। तो उम्मीद करता हूं मुझसे दी हुई जानकारी आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर थोड़ा भी पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, इस जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपका कोई भी राय है, कोई भी सुझाव है तो आप मुझे comment कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब आपको जल्द से जल्द देने के लिए। और साथ में इन दोनों वीडियोस को भी आप देख सकते हो। साथ में अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को यहाँ पे जो बटन आपको दिख रहा है सब्सक्राइब का बटन, आप यहाँ पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। साथ में बेल को भी एक्टिवेट कीजिए, जिससे हमारे आने वाले इंपॉर्टेंट जानकारियां आप तक पहुंच सके। आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ नई वीडियो नई टेक के साथ में। तब तक के लिए take care and bye bye.